Hello guys, मैं हूं अबीहा इंतखाब, आपके अपने यूट्यूब चैनल GYANSTHALI क्लासेस में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको बताने वाले हैं अपने इस वीडियो में डीयू पीएचडी एडमिशन 2022 के बारे में। मैसेज फ्रॉम Vice-Chancellor क्या आया है, डीयू के जो Vice-Chancellor है उन्होंने बच्चों को क्या मैसेज दिया है, जो इच्छुक छात्र हैं वो कैसे प्रवेश कर सकते हैं, सब में चलिए आज बात करते हैं और जानते हैं डीयू पीएचडी एडमिशन के लिए हम कौन सी ऑफिशियल वेबसाइट से सीधे आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे ugc NET JRF की कंप्लीट तैयारी करवाई जाती है और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब की जितनी भी नोटिफिकेशन आती है उसकी पहली इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जाती है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। डीयू पीएचडी एडमिशन 2022, डीयू यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के पीएचडी सत्र 2022 और 23 के लिए छात्र 20 जून 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। जिन छात्रों ने किसी भी क्षेत्र में मास्टर डिग्री या एमफिल पूरा कर लिया है वे पीएचडी सत्र 2022 और 23 में प्रवेश के पात्र हैं। देखिए, अगर आपने मास्टर डिग्री या एमफिल कंप्लीट कर लिया, या ठीक है, इसमें ध्यान दीजिएगा, मास्टर डिग्री या एमफिल कंप्लीट कर लिया है तो आप पीएचडी में प्रवेश ले सकते हैं। पीएचडी सत्र में जो प्रवेश के पात्र हैं, यानी कि आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। डीयू यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के पीएचडी एडमिशन फॉर्म के बारे में बात कर रही हूँ। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी की इमेज आपको दिखाई जा रही है। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी है, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का लोगो है, ठीक है। देखिए, ये लोगो आप अच्छे से ध्यान से देख लीजिएगा, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी है, क्योंकि लोगो आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके साइड में ज़रूर शो करता है, ताकि आपके साथ कोई भी फर्जी काम ना हो, आप बिल्कुल सही पेज ओपन करें, बिल्कुल सही वेबसाइट ओपन करें। इसलिए मैं बत-, आपको लोगो और इमेज ज़रूर दिखा देती हूँ वीडियोज़ में। चलिए आगे बात करते हैं। नई दिल्ली, दिल्ली विश्वविद्यालय के पीएचडी सत्र 2022 और 23 के लिए छात्र 20 जून 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। छात्रों को इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। छात्र इस ऑफिशियल वेबसाइट पर, यानी कि हम बात करते हैं www.admission.uod.ac.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, नई जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है उसकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है। तो अगर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट्स बनना, बनना चाहते हैं, जैसे कि आप इंडिया में नहीं हैं, आप कहीं बाहर से भी इसमें अप्लाई करना चाहते हैं इस फॉर्म के लिए, पीएचडी के लिए, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, ना सिर्फ इंडिया की, वर्ल्ड रैंकिंग में भी बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है। तो अगर आप यहाँ पे आवेदन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन है, आपको बहुत अच्छा मौका है, आपको दिल्ली आना नहीं पड़ेगा, आप किसी भी शहर किसी भी देश में हैं, आप वहाँ से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
ये ऑफिशियल वेबसाइट है। देखिए, छात्रों से अनुरोध किया गया है कि वे समय रहते पीएचडी प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन कर दें, क्योंकि देखिए समय सीमित है, 20 जून ही है। अगर आप उसके बाद आवेदन करेंगे तो वो अमान्य होगा। तो आप 20 जून तक ही आवेदन कर सकते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी पीएचडी के अगर एडमिशन की हम बात करते हैं, पीएचडी में एडमिशन के लिए अगर हम बात करते हैं तो। चलिए आगे जानते हैं कि ये देखिए इनका होम पेज है, दिल्ली यूनिवर्सिटी का ये जो होम पेज है। आप जब इस ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपके सामने ये होम पेज ओपन होगा। देखिए अच्छे से ध्यान से देख लीजिए उस होम पेज को, ताकि आप किसी गलत वेबसाइट को ओपन ना करें। आप इस जब वेबसाइट को सर्च इंजन पे लिखेंगे, सर्च इंजन के सर्च बार पे, किसी भी सर्च इंजन पे अगर आप इसको सर्च करेंगे वेबसाइट को, तो आपके सामने ये होम पेज ओपन होगा। आगे बात करते हैं, इसी होम पेज के नीचे आपको ये मैसेज फ्रॉम Vice-Chancellor दिखेगा। देखिए इंग्लिश में है, मैंने इसका हिंदी ट्रांसलेशन किया है, घबराइए बिल्कुल नहीं, क्योंकि मैं आपको पूरा का पूरा मैसेज जो है Vice-Chancellor का वो हिंदी में पढ़ के सुनाऊंगी। तो चलिए आगे देखते हैं कि क्या मैसेज दिया है इन्होंने। प्रिय इच्छुक छात्रों, मैं भारत में उच्च शिक्षा के लिए एक प्रमुख संस्थान दिल्ली विश्वविद्यालय में आप सभी का स्वागत करने के लिए अवसर लेता हूँ। मुझे आपके साथ यह साझा करते हुए बहुत गर्व और खुशी हो रही है कि 1922 में तत्कालीन केंद्रीय विधानसभा के एक अधिनियम के माध्यम से स्थापित और निगमित हमारा विश्वविद्यालय 1 मई 2022 को अपने 100 गौरवशाली वर्ष पूरे करेगा। विश्वविद्यालय जिसमें 750 के साथ 3 कॉलेज शामिल थे, 1922 में छात्रों ने 90 कॉलेजों, सौ सोलह संकायों और 86 शैक्षणिक विभागों तक विस्तार किया, जो 7 लाख से अधिक की छात्र संख्या के साथ 407 एकड़ में फैले हुए हैं, जो भारत में विविधता के सूक्ष्म जगत को दर्शाता है। आगे बात करते हैं, इन्हीं का जो मैसेज है, विश्वविद्यालय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग के अनुसार देश का एक प्रमुख विश्वविद्यालय है और वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क NIRF विश्वविद्यालय को विश्वविद्यालयों में 12वें स्थान पर रखता है। Centre for world university ranking के अनुसार दिल्ली विश्वविद्यालय की राष्ट्रीय रैंक 2021 और 22 के लिए छठी है। विश्वविद्यालय की Times Higher EDUCATION Asia university ranking 201 और 250 जून 2021 में जारी जो की गई है। विश्वविद्यालय की क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 501 से 510 के बीच में है 2022 के अनुसार। क्यूएस इंडिया रैंकिंग 2021 में विश्वविद्यालय के भारतीय शैक्षणिक संस्थानों और विश्वविद्यालयों में छठवीं रैंकिंग है और क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में 77वीं। आगे बात करते हैं इनके मैसेज में क्या लिखा है। और विश्वविद्यालय हमारा हमेशा दूसरों के अनुसरण के लिए शिक्षाविदों में मील के पत्थर स्थापित करने में अग्रणी रहा है। यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 के साथ पाठ्यक्रम ढांचे और कार्यक्रमों की संरचना को उन्मुख करके उच्च शिक्षा में एक आदर्श बदलाव लाने की प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भाग सक्रिय रूप से लगा हुआ है। एनईपी का उद्देश्य देश और विश्वविद्यालय में शिक्षा प्रणाली को बदलना है। नीति को सही मायने में लागू करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहा है। आगे बात करते हैं, आपको ये बताते हुए खुशी हो रही है कि विश्वविद्यालय ने शैक्षणिक वर्ष 2022 और 23 से एनईपी 2020 को लागू करने का निर्णय लिया है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, शैक्षणिक वर्ष 2022 और 2023 से एनईपी 2020 को लागू करने का निर्णय लिया है। विश्वविद्यालय में एनईपी का कार्यान्वयन जहां लगभग 7 लाख छात्रों के लिए 500 से अधिक पाठ्यक्रम चलाए जाते हैं, एक बहुत बड़ा कार्य है। हालांकि विश्वविद्यालय ने एक नया अंडर ग्रेजुएट करिकुलम फ्रेमवर्क 2022 UGCF को लागू करने का साहसिक कदम उठाया है, जिसके लिए पाठ्यक्रम को एनईपी के दर्शन के अनुरूप बनाने के लिए मौजूदा प्रणाली को ओवरहॉल करने की आवश्यकता होगी। यूजीसी एक अगर हम बात करते हैं UGCF 2022 एक छात्र केंद्रित दृष्टिकोण के साथ तैयार किया गया और अध्ययन के विषयों की पसंद के मामले में लचीलापन प्रदान करता है। एकेडमिक मार्ग विकसित करता है जिसमें बहुप्रवेश और निकास बिंदुओं के साथ अध्ययन के लिए विषयों के रचनात्मक संयोजन होते हैं। सेमेस्टर वार शैक्षणिक भार और आसानी का निर्धारण होता है, जहां तक संभव हो उसकी गति से सीखने के लिए। आगे बात करते हैं इनके मैसेज की, तो हाल की महामारी के दौरान विश्वविद्यालय अपने छात्रों और कर्मचारियों के स्वास्थ्य से समझौता किए बिना कार्यशील रहा। प्रवेश शिक्षण और सीखने के साथ साथ परीक्षा ऑनलाइन मोड में जारी रही। जबकि स्थिति सामान्य हो रही है। विश्वविद्यालय ने अपने साल भर चलने वाले शताब्दी समारोह को शुरू करने की योजना बनाई है, जिसके साथ वह न केवल शिक्षा पर बल्कि बड़े समुदाय पर भी एक अमीर छाप छोड़ने का इरादा रखता है। मैं दिल्ली विश्वविद्यालय परिवार में शामिल होने वाले सभी लोगों से आग्रह करता हूं कि वे आगे आएं और शताब्दी समारोह में सक्रिय भूमिका निभाएं और साथ ही हमारे पूर्ववर्तियों की कड़ी मेहनत और पसीने से हमें दी गई समृद्ध विरासत को आगे बढ़ाने में मदद करें। वास्तव में ये हमारी सामूहिक जिम्मेदारी है कि हम अपनी भागीदारी के सभी क्षेत्रों में अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान दें, बिना मध्यस्थता से समझौता किए, ताकि हम न केवल आज बल्कि आने वाले समय में भी उत्कृष्ट बने रहें। शुभकामनाएं, योगेश सिंह, कुलपति, दिल्ली विश्वविद्यालय। देखिए ये Vice-Chancellor जो डीयू के हैं उनका मैसेज है बच्चों के लिए। तो यहाँ पे मैंने उनका मैसेज पूरा आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बता दिया। मैंने यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट आपको बता दी, उसका होम पेज ओपन करके बता दी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप इसमें अच्छे से एडमिशन ले सकते हैं और साथ ही साथ आपकी पढ़ाई भी यहाँ पे बहुत अच्छी होगी, क्योंकि रैंकिंग की बात की जाए तो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन Vice-Chancellor ने यहाँ पे आपको दे दी है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस पर जाके आवेदन कर सकते हैं। तो आवेदन जल्दी कीजिए क्योंकि 20 जून 2022 ही लास्ट डेट है। तो आज का वीडियो बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए thank you. Channel subscribe कीजिएगा, वीडियो लाइक कीजिएगा।